चार साल कड़ी मेहनत करने के बाद करीब 20 सब्जेक्स पढ़ने के बाद CA का एक्जाइम जो की इंडिया में one of the toughest examinations है उसको clear करने के बाद सारे तीन चार साल आर्टिकल शिप में दिन दिन रगणने के बाद accounting standards, standard of auditing, DT provisions, IDT provisions, law के sections सब मुझ जबानी याद करने के बाद नौकरी मिलती है 6 लाक रुपे on an average, 7 लाक रुपे on an average वो भी अगर आप एक बड़े शहर में job धून रहे हैं अगर आप tier 2 cities या फिट towns में job देखने जाते हैं तो एक fresh chartered accountant को मिलती है साड़े तीन या 4 लाक रुपे की नौकरी almost same with CS and CMA students also फिर आप लोग यह बोलते हो यार चार साल इतनी महनत करने के बाद अगर साड़े तीन, चार लाग, पांच लाग या छे लाग रुपई कमाने थे तो फिर काहे की सबसे important degree, सबसे beneficial degree accounting world के अंदर इंडिया में इससे अच्छा तो मैं और ही कुछ कर लेता, और कई महनत कर लेता, चार साल तो और कई मेरा करियर अच्छा बन जाता यह जो डायलोग है, क्या तो आप सुन चुके हो, या आगे सुनने वाले हो, या खुद सोचने वाले हो लेकिन सोचने की बात ये भी है, कि क्या जो average salary package है एक CA की, उसके लिए who has to be blamed क्या वो institute को blame करना है, या एक CA को पूरी की पूरी curriculum है, जो syllabus है, उसको blame करना है या थोड़ी सी introspection करके अपने अंदर भी जांकने की जरुद है it's not only about starting off with a package, लेकिन आगे भी जब career progression होता है तो majority of the chartered accountants, in spite of being technically very strong, fail to progress very well in their career या बहुत high level, managerial level पर बहुत कम chartered accountants पहुंच पाते हैं इस वीडियो के अंदर हम discuss करने वाले हैं क्यों, और कैसे आप उस चीज को correct कर सकते हो, change कर सकते हो and have a better future in this course उससे पहले दोस्तों, अगर आप मेंसे कोई भी CLAT की preparation कर रहा है law admission test जो है इंडिया के अंदर 2021 में अगर आप कोई plan कर रहे हो लिखने का या उसके बारे में समझने का then unacademy platform पर आप लोग बेशक जाकर उसके बारे में समझ सकते हो जो लोग exam दे रहे हैं या planning कर रहे हैं पढ़ाई करने की उनकी unacademy की mission clad success 2021 batches चालो होने वाली है 7th of December से आप लोग जाकर उसको भी देख सकते हो वहाँ पर subscribe कर सकते हो, enroll कर सकते हो उनकी जो fee structure है, जो भी description है, जो भी details है जो भी tutors आप लोगों को पढ़ाने वाले हैं सब कुछ मैं आपको नीचे, description में link दे रहा हूँ, पुरा content दे रहा हूँ वहाँ पर जाकर आप लोग use कर सकते हो not very expensive, उनके flexible plans है, जो आप जाकर देख सकते हो अगर आप client के बारे में समझना चाते हो, जानना चाते हो या फिर पढ़ रहे हो, एंड exam दे रहे हो तो definitely आपको बहुत मददगार साबित होने वाली है ये चीज अनकेडमी की तरफ से अब आते हैं वापिस अपने topic के ऊपर भई मुद्दा ये है कि सर टेकनिकल नॉलेज में तो मैं number one हूँ फिर मुझे क्यों job नहीं मिल रही अच्छी क्यों मुझे 10 लाग, 12 लाग, 15 लाग की package नहीं मिल रही मिलती है, chartered accountants को भी 15 लाग, 20 लाग, 25 लाग की packages मिलती है बट generally rankers को preference है या फिर जो अगर आप foreign posting लोग जैसे अफरीका के अंदर तो आप लोगों को अपनी first salary उतनी है भी मिल जाएगी otherwise the chances of getting anything beyond 7 to 8 lakhs यानि कि अगर आपको 7 digits में चाहिए 10 लाग के उपर चाहिए then तोड़ी सी मुसीबत, तोड़ी सी मुश्किल, difficulty जरूर है and इसकी prime वज़ा एक ही है वो है आप लोगों की soft skills आप लोगों की खुद की presentation, आप लोगों का aptitude, आप लोगों का general knowledge जो differ करता है एक chartered accountant को एक MBA से sir MBA इसको तो technical knowledge ही नहीं होता हमें नहीं समझ में आ रहा कि वो managerial positions कैसे बस power point presentations बना के आगे बढ़ जाते हैं सच में अगर ऐसा होता तो क्या जो बड़ी बड़ी company है उनको समझ ही नहीं आ रहा कि technical knowledge तो chartered accountant के पास है तो हम क्यों MBA को promote करके managerial positions में बिठा रहे हैं MBA को manage करना है किसको manage करना है आपको manage करना है technical काम तो आप कर रहे हो ना उसके लिए MBA की क्या जरुरत है as simple as that now trust me if I'm given a pool of CA students and I don't mean to demean anybody over here CA, CA, CA में तीनों ही अब pool of CA, CA, CA में students and मैं मुझे बोला जाता है कि आप 100 बच्चों को randomly pick up करो मैं 100 बच्चों को randomly pick up करोंगा उसमें सा एक एन guarantee कि 90 students ऐसे निकलेंगे जिनकी या तो communication खराब है या उन्हें general awareness बिलकुल zero है या फिर उनको पता ही नहीं कि world में क्या चल रहा economics affairs में क्या चल रहा है they will not know anything outside their own bubble कि भाई हम तो आर्टिकल शिट में ये दो-तीन subject के ऊपर काम करते थे अपने CA exam में ये 18 subject पढ़ते थे हमें तो इतना ही आता है और हम समझ रहे हैं हम तो king है हम एक तालाब में रह रहे हैं and that is the reality additional skill sets किसी के पास नहीं मिलेगी अगर आप सोच रहे हैं GMCS होता है ना 15-20 दिन का अगर आप सोच रहे हैं कि GMCS में 15-20 दिन आप सुनके वहाँ पर भी आते time तो मस्ती होती है and to be very honest GMCS is ineffective वहाँ पर जाकर अगर आप 15 दिन में सोच रहे हैं कि मैं soft skills सीख कर एकदम on par with the best हो जाऊंगा तो एक ही comparison में draw कर सकता हूँ आपको अगर आज कोई आता है और बोलता है चलो football खेलना सीखो 15 दिन में आपको world cup खेलना है you have to be ready is it possible? it's not possible developing your personality, developing your soft skills, developing your knowledge is a long drawn process and CA students unfortunately lack at it काफी साथी वज़े हैं कि sir हमें time नहीं मिलता fair point sir बहुत जादा rigorous पढ़ाई हमारी करनी पढ़ती है additional क्या करेंगे fair point sir इन सब के बाद तो दिन में तो गौद कुछ सूचता ही नहीं है exam, exam के बाद, काम, काम के बाद exam हम develop खुद को करें तो कैसे करें well the trick is making small time for yourself छोटे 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 pockets में exams खतम हो चुकी है अगले 3 महीने जब तक results नहीं आते, 2 महीने results नहीं आते आप लोग लिख के ले लो, majority of you will waste your time doing nothing especially जो CA foundation, CA intermediate के students है जिनको अभी articleship का pressure नहीं है या फिर जो CA final students है जो लोग अपनी articleship complete कर चुके है do online courses मेरी free, मैंने एक video बनाया है अपने नए चैनल पर link में नीचे छोड़ दूँगा वहाँ पर जाकर free जो courses है available online, अलग-अलग platforms पर मैंने suggest भी किया है, वहाँ पर जाकर उनमें enroll कीजिए, मुफ्त में अपनी knowledge skill, enhancement कीजिए personality development, इतनी सारी videos है YouTube के उपर, उन्हें देखिए उन्हें follow कीजिए, interviews कैसे देने चाहिए, उनको समझिए current affairs के बार में पढ़िए, समझिए economics, general awareness, politics learn about other geographies कहां क्या होता है, कैसा उनका culture, घर बैठे, आप लोग सब कुछ कर सकते हो, लेकिन करोगे नहीं ना क्यूंकि हम तो आलस से भरे वे हैं trust me, in today's world it is very very difficult to progress in a multinational corporation, अगर आप में varied skill sets नहीं है, अगर आप complete package नहीं हो आप लोगों को progress करना only on the basis of technical knowledge is very difficult, trust me 10 years down the line, your technical knowledge will be obsolete because a computer will be doing what you are doing पहले book keeping जो होती है, वो manually करते थे, हाथ से लिखते थे, debit, credit, tally करते थे आज क्या हो रहा है, आज कोई एक आदमी enter करता है, साल के आदमें balance sheet tally होकर मेरे हाथ में आ जाती है, और किसी को कुछ नहीं करना पड़ता, यानि की 100 लोगों, 1000 लोगों का काम कम already हो चुका है, and as we are progressing in the era of digitalization वो ही continuously होता जाएगा you have to upskill yourself ना ही सिर्फ finance area में आपको focus करना होगा, बलकि आप लोगों को focus करना पड़ेगा even in the non-financial, यानि की technological areas, AI के बारे में समझो, data analytics के बारे में समझो, try to understand what are the different things that are happening, what are the trends तो ताकि जब आप एक interview देने जाओ, job के लिए, you are able to talk much beyond just your technical capabilities, एक बार job लग भी जाती है, promotion जब आपको चाहिए होता है, तो there is a review period की 2 साल, 3 साल में आपने कैसा काम किया, अरे ये बंदा technically तो बहुत strong है, रेकिन managerial skills तो है इसको additional कुछ पता ही नहीं है he is only a technical guy I don't think he will be, or he or she will be capable to take up a managerial position, extremely important, how to socially network how to build relationship skills all this is very important unfortunately, not a part of the curriculum for CACACMA आप लोगों को naturally इस course में, जैसे MBA में मिल जाते हैं chances आप लोगों को socialize करने के लिए क्योंकि वो वही type का orientation है उस course का, CA course का orientation वैसा नहीं है, and that is why you will need to do extra work effort डालना पड़ेगा आप लोगों को, to ensure कि आप लोग अपनी skill से develop कर रहे हो, to be relevant in market, and that is what I want to tell all of you today, realize before it's too late, realize before you are already in, at the back of the line, जब job की बात आएगी, जब career progression की बात आएगी you are very young right now most of the viewers on this channel please take up your career seriously, मेरी second channel की link में छोड़ रहा हूँ, उसमें ऐसे ही videos में काफी सारे लेकर आता रहूँगा, आप लोगों की मदद जरूर करता रहूँगा, इस channel को भी subscribe कर दीजे, like कर दीजे, इस video को हो सके तो share कर दीजेगा, comment करके मुझे बताईए आपके views, thank you so much for watching guys, all the very best